आज हम बनाएंगे घर पर ही घहुं के आटे से बहुत ही टेस्टी लच्छा पराँथा आज हम इसे गारलिक फ्लेवर में बनाने वाले हैं जिससे खाने में और भी सदा टेस्टी लगेगा तो आप भी एकटम पॉफेक्ट बाजार जैसा लच्छा परांठा बनाना चाहती हैं तो प्लीज वीडियो को लाज तक जरूर देखें लच्छा परांठा तयार करने के लिए सबसे पहले एक बोल में हम डालेंगे तेर्ड कप जितना गेहूं का आटा साथ ही डालेंगे हम एक चम्मच जितना नमक दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका हलका सौफ दो लगा कर तयार करेंगे एक साथ हमें जब बहुत जादा पानी इसमें नहीं डालना है हम पानी थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे अपनी ज़रूरत के अनुसार तो यह आप देख सकते हैं मैंने इसके लिए हलका सौफ डो लगा कर तयार कर लिया है अभी हमें डो को बहुत जादा मनने के ज़रूरत नहीं है हम इस डो को कवर करके कम से कम 10-15 मेट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे जब तक हमारा डो सेट हो रहा है तब तक हमने लिया है यहाँ पर 2 चमच इतना देसी घी गी को हम अच्छे से फेटेंगे इसे क्या होगा घी जो है वो एकदम लाइट हो जाता है और एकदम क्रीमी टेक्शर में आ जाता है आप चाहें तो यहाँ पर घी की जगे बटर भी यूज़ कर सकते हैं बट मैं यहाँ पर घी यूज़ कर रही हूँ क्योंकि नॉर्मली हम सभी के घर पर घी अबेलेबल होता ही है घी को फिटने के बाद आप देखेंगे घी जो है वो हलके लाइट कलर का हो गया है और साथी इसका जो टेक्शर है वो पहले से काफी क्रीमी हो गया है तो बस हमें इसी तरीके का चाहिए अभी हम इसमें डालेंगे एक बारी कटी हुई हरी मिच थोड़ा सा बारी कटा हुआ हरा धनिया आधा चम मत चितना चिली फ्लेक्स या फिर दर्दरी कुटी हुई लाल मिच एक पिंच गरम मसाला एक पिंच चितना आम चूर पाउडर एक पिंच इतना हल्दी का पाउडर सबी चीजों को डाल कर अच्छी से मिक्स कर लेंगे मसाले डालने से पराथा जो है वो खाने में और भी जदा टेस्टी लगता है अभी हम यहां पर गार्लिक अच्छा पराथा बना रहे हैं तो सबसे लास में हम इसमें डालेंगी एक एक तम बारी कुटा हुआ लेजन लेजन को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो बस अभी हमारा गार्लिक का मिक्षर तयार है अभी हम अपने आठे को चेक कर लेते हैं तो आठा भी जो है वो अच्छे से से सेट हो गया है तो हलका सा मलेंगे से इससे आठा जो है व लोई के ऊपर लगाएंगे थोड़ा सा सूखा आटा और इसे किसी भी प्लेन सर्फेस या चॉपिंग बोर्ड पर रखकर इसकी एकदम पतली शीट बेल कर तयार करेंगे हमें इसकी शीट थोड़ी बड़ी बेलनी है जितना हम नॉर्मल पराटा बेलते हैं उससे भी जादा पूरे पराटे को मैंने यहां बेल कर तयार कर लिया है अब भी हम इस पर लगाएंगे अपने कारलिक का मिक्षर जो हमने थोड़ा टाइम पहले तयार किया था पूरे पराटे पर इसे इविनली स्प्रेट कर देंगे इसे लगाने से इसमें जो लच्छे हैं वो बहुत ही अच्छे से आते हैं तो सभी साइट में और बीच में इसे अच्छे से फिला देंगे गालिक के मिक्षर को लगाने के बाद अभी हम इसे फोल्ड करेंगे तो फोल्ड करने के लिए इसे सबसे लास्ट में इस तरीके से पकड़ेंगे और इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे जैसे हम पचपन में छोटे पच्चों के लिए फैन मनाते थे ना सेम उसी तरीके से बस इस तरीके से फोल्ड करते जाना है आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से कर रही हूँ जब हम इसे इस तरीके से फोल्ड करते हैं तो इससे इसमें लच्छे जो है वो बहुत इच्छी से आते हैं फोल्ड करने के बाद इसे हलका से इस तरीके से खींच का लंबा करेंगे अभी हम इसे एक साइट से घुमाते हुए इस तरीके की इसके लोई बनाएंगे इसके बीच में जगा नहीं होने चाहिए इसे हलका टाइट फोल्ड करना है हमें अच्छे से फोल्ड करने के बाद यह सबसे लास्ट वाली जगा है उसे हम नीचे इस तरीके से दबा देंगे और अभी इसके उपर लगाएंगे थोड़ा साहरा धनिया और साथ ही लगाएंगे थोड़ी से काले तिल यानि कलोंजी जैसे पराठा जो है वो देखने में और भी जदा अच्छा लगता है अभी इसके उपर लगाएंगे थोड़ा सा सूका आठा जिससे हम पराठे बढ़ने में आसानी जहेगी जब भी आप लच्छा पराठा बेलें तो उसे बहुत जादा प्रैशर के साथ बिल्कुल ना बेले उसे उसके लच्छे अच्छे नहीं खुलते हैं तो बस हलके हलके हाथ से बेलते जाएंगी और पराठे को हमें बहुत ज़दा बड़ा नहीं बेलना है लच्छा पराठा हम हलका मूटा ही रखेंगी अभी हम पराठे को सेखने के लिए तबे के उपडालेंगी तो यहाँ मैंने तबा पहले से हलका गर्म कर लिया था याद रखें कभी भी आप लच्छा पराथा को दीमियाज पनना सिखें इससे पराथे के जो लच्छे हैं वो अच्छे से नहीं खुलते हैं एक साइट से पराथा सिखने के बाद हम इस पर घी लगा देंगी और अब हम इसे प्लट देंगे और दूसे साइट से भी हलका ससिकने देंगे याद रखें साइट से भी हम घी लगा देंगे पराथा जो है वो घी के जार जार टेस्टी लगता है आप चाहें तो इसमें outlines लगा सकते हैं हलके हलके फाथ से प्रेस करेंगे याद रखें, जादा जोरू से प्रेस ना करें, अधरवाइस पराठे में लच्छे अच्छे से नहीं आएंगे, तो सेम इसी तरीके से इसे पलट-पलट का दोनों साइट से अच्छा कलर चेंज होने तक सिखने देंगे, पराठा हलका मोटा होता है, इसलिए से सिखने में थ पराठे को खोल कर दिखाती हूँ, इसे हलका सहाफ हातों से इस तरीके से करेंगे, तो इसके जो सारे लच्छे हैं, वो एकदम अलग-अलग हो जाएंगे, लग रहा है ना देखने में बहुत ही जाए टेस्टी, तो इस तरीके से आप कहूं के आटे से ही बहुत ही टेस्ट झाल